Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ किचन के कुछ टिप और ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ जो आपके रोज़मर्रा के काम को बेहद ही आसान बना देंगे और साथ ही साथ आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। तो चलिए देखते हैं पहली यूज़फुल टिप। दोस्तों, पहली यूज़फुल टिप हमारी इस तरह के दूध वाले भगोने को लेकर है। हम दूध खाली कर देते हैं और भगोने में कभी हम आटा गूँथ लेते हैं या फिर हम इसे ऐसे ही धुल देते हैं, मगर आज मैं इसका अलग ही प्रयोग आपको बताऊंगी। इसके लिए हम भगोने में आधा चम्मच गेहूं का आटा डाल देंगे और इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। अगर आपके पास कसूरी हल्दी है तो आप उसका ही प्रयोग करिएगा, अगर नहीं है तो जो आप सब्जी में हल्दी प्रयोग करती हैं उसी का प्रयोग कर लीजिए। अब आप भगोने की सारी मलाई और दूध को अच्छी तरह से निकाल लीजिए और इसका एक अच्छा सा पैक बना लीजिए। दोस्तों, हम महिलाएं अपने लिए कुछ भी नहीं कर पाते हैं और धीरे-धीरे हमारे चेहरे की ग्लो और शाइन ख़त्म होने लगती है, तो हम किचन में ही रहकर अपने चेहरे की शाइन और ग्लो को बना सकते हैं। देखिए, ये हमारा पैक बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम चेहरे पर, गर्दन पर या फिर हाथों में लगा लेंगे। दोस्तों दोस्तों गेहूं का आटा हमारे स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और हल्दी हमारे चेहरे की रंगत को बढ़ाता है और मलाई से हमारी स्किन काफ़ी सॉफ्ट होती है और ग्लोई सी हो जाती है। इसे हम अच्छी तरह से हाथों, गर्दन और चेहरे पर लगा लेंगे और इसे हम अच्छी तरह से सूख जाने देंगे। करीब 10 से 15 मिनट बाद। 10 से 15 मिनट बाद जब ये अच्छी तरह से सूख जाएगा तो इसे हम नॉर्मल पानी से धुल लेंगे। आप देखेंगे जैसे जैसे आप इसे धुलेंगे वैसे ही आपके चेहरे की शाइन कितनी ज़्यादा बढ़ गई है और ये कितना ग्लोइंग दिखने लगा है। अब आप किचन में ही रह के अपने चेहरे की शाइन को बढ़ा सकती हैं। आपको किसी महंगे पार्लर में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे आपके समय की भी बचत होगी और पैसे की भी बचत होगी। देखिए, हाथ कितना शाइन करने लगा है। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। तो दोस्तों, देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, इस तरह की छोटी-छोटी ज्वेलरी हमारे पास होती हैं जिसमें काम बहुत बारीक होता है और इसे जब हम ब्रश वगैरह से साफ़ करने लगते हैं तो इसके काम के टूटने का डर रहता है और ये ख़राब हो जाती हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी टिप बताती हूँ। दोस्तों, इसके लिए हम ले लेंगे एक टमाटर जो हम सब्जी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आज हम इसका इस्तेमाल ज्वेलरी को साफ़ करने के लिए करेंगे। इसके लिए हम इसे दो पीस में कट कर देंगे। अगर आपको ज़्यादा की ज़रूरत हो तो आप और भी टमाटर कट कर सकते हैं। अब इस टमाटर में हम इस इयरिंग को डाल देंगे। देखिए, इस तरह से इयरिंग को डालने के बाद इसे हम दूसरे कटे हुए टमाटर से रगड़ लेंगे। ये इयरिंग बहुत ज़्यादा गंदा नहीं था, इसलिए इसे मैं तुरंत साफ़ कर रही हूँ। और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये इयरिंग कितनी अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। टमाटर में खट्टापन होता है, जिसकी वजह से ये बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ हो जाता है। आप देख रहे होंगे कि ये इयरिंग कितनी अच्छी तरह से चमकने लगा है। अब इन अंगूठियों को हम इस टमाटर में लगाकर थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। तब तक इस इयरिंग को हम नॉर्मल पानी से धुल के आपको दिखाते हैं कि ये रिंग कितनी अच्छी तरह से साफ़ हो गया और इसमें कुछ भी टूटा फूटा नहीं। देखिए ये कितनी अच्छी तरह से चमक रहा है। थोड़ी देर बाद हम इस रिंग को भी उसी तरह से रगड़ रगड़ के साफ़ कर देंगे। रिंग थोड़ी गंदी थी, इसलिए इसे मैंने टमाटर में डालकर थोड़ी देर रख दिया था। टमाटर के खट्टेपन की वजह से ये बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। इसी तरह से आप अपनी बड़ी-बड़ी ज्वेलरी को भी टमाटर से साफ़ कर सकती हैं। देखिए ये रिंग कितनी अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। इसमें जितनी भी गंदगी थी वो सभी निकल गई हैं और ये बिल्कुल चमकने लगा है। अब इसे भी हम नॉर्मल पानी से साफ़ कर देंगे। पानी से साफ़ करने के बाद आप देखेंगे कि आपकी रिंग कितनी अच्छी तरह से चमकने लगी है। हमारी ज्वेलरी कितनी अच्छी तरह से चमकने लगी। हमें बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। ये घर में ही इतनी आसानी से साफ़ हो गई। इससे हमारे समय और पैसे दोनों की बचत हो गई। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में इस तरह के भारी भारी कंबल को धुलना काफ़ी कठिन होता है। कुछ लोग तो इसे वॉशिंग मशीन में धुल देते हैं, मगर इसे सुखाने की दिक्कत होती है। अगर ये अच्छी तरह से नहीं सूखता है तो इसमें बदबू भी आने लगती है। तो आज मैं बिना पानी डाले इस कंबल को अच्छी तरह से साफ़ करने का आपको तरीका बताती हूँ, जिसके लिए हम पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो मैंने इस कंबल को बेड पर अच्छी तरह से फैला लिया है और ले लिया है बेकिंग सोडा, जिसे हम छोला या राजमा को गलाने में इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, ये हमारे क्लीनिंग का भी बहुत अच्छी तरह से काम करता है। अब हम ले लेंगे एक बड़ा स्ट्रेनर। अगर आपके पास इतना बड़ा स्ट्रेनर नहीं है तो आप आटे वाली छन्नी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसमें बेकिंग सोडा डालने के बाद आप कंबल पर पूरी तरह से बेकिंग सोडा का छिड़काव कर दीजिए। देखिए, जैसे आप वीडियो में देख रहे होंगे कि मैं पूरे कंबल पर अच्छी तरह से बेकिंग सोडा का छिड़काव कर दे रही हूँ।
अब इसे हम इसी तरह 15 से 20 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे इसकी क्लीनिंग अच्छी तरह से हो जाए। 15 से 20 मिनट बाद हम इसकी सफाई करेंगे। दोस्तों, इसके लिए मैंने कुकर का इस्तेमाल किया है, जिसका इस्तेमाल हम खाना बनाने के लिए करते हैं, मगर आज ये क्लीनिंग का बहुत ही अच्छी तरह से काम करेगा। तो इसके लिए मैंने कुकर का ढक्कन ले लिया है। अब हम लेंगे एक साफ रुमाल। देखिए, ये मैंने हल्का रुमाल लिया है, जिससे मैं आपको दिखा सकूं कि इसमें गंदगी कितनी अच्छी तरह से चिपक गई है। आप कोई सा भी कॉटन का रुमाल ले लीजिए और कुकर के ढक्कन के ऊपर इस तरह से बांध दीजिए। रुमाल को हमें टाइट बांधना है, इसे हमें लूज़ नहीं रखना है। देखिए, इस तरह से मैंने 3-4 गांठ इस पर लगा दी है। ये कुकर का ढक्कन सफाई करने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया है। अब 15 से 20 मिनट के बाद हम कंबल को कुकर के ढक्कन की मदद से साफ करेंगे। अब इससे हम कंबल को अच्छी तरह से झाड़ लेंगे। देखिए, इस तरह से हमें कंबल को अच्छी तरह से झाड़ना है। हाथों से तो ये काम बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि हाथों से करने से हाथ तो गंदा होगा ही, गंदगी भी हाथों पर चिपक जाएगी। इसलिए ये काम आप कुकर के ढक्कन से या फिर कढ़ाई के ढक्कन से करें। देखिए कितनी अच्छी तरह से कंबल साफ हो गया। आपको दिख रहा होगा कि कंबल कितनी अच्छी तरह से चमकने लगा और रुमाल में देखिए कितनी ढेर सारे गंदगी चिपक गई है। मैं आपको खोलकर दिखाती हूँ कि रुमाल में कितनी गंदगी चिपक गई है। आप देख पा रहे होंगे कि रुमाल कितना गंदा हो गया है। देखिए गोलाई से कितनी गंदगी इसमें चिपकी हुई है और हमारा कंबल कितना साफ हो गया है। इसे साफ करने के लिए हमें एक बूंद भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी और इसमें जो भी बदबू या गंदगी थी सभी बदबू और गंदगी भी निकल गई है। देखिए रुमाल में कितनी गंदगी निकली है। आप देख पा रहे होंगे कि कितनी गंदगी कंबल से निकली हुई है और आपका कंबल भी कितना साफ हो गया है बिना एक बूंद पानी डाले। अब आप सर्दियों में इसी टिप से कंबल को साफ करिएगा। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। दोस्तों, पुराने स्वेटर को हम बेकार समझकर फेंक देते हैं या फिर किसी को दे देते हैं, मगर ये पुराना स्वेटर हमारे बहुत ही काम आने वाला है। पहले आप स्वेटर की आस्तीन को अंदर कर दीजिए, दोनों तरफ से इसे पहले आप अंदर कर दीजिए। दोस्तों, जब हम सोने जाते हैं तो पिलो कवर पर जब अपना सर रखते हैं तो वो बिल्कुल ठंडा ठंडा सा लगता है, जिससे हमें नींद नहीं आती है। तो हम इस स्वेटर की आस्तीन को पहले अंदर कर लेंगे, उसके बाद इसके बीच में हम पिलो को रख देंगे और दोनों स्वेटर को हम अंदर की तरफ मोड़ देंगे और इसके बटन को हम बंद कर देंगे। आप चाहें तो इसे सिल भी सकते हैं, मगर मैं इसे सिल नहीं रही हूँ, सिर्फ इसका बटन बंद कर रही हूँ।
जिसे जब भी आपको धुलना हो तो आसानी से आप बटन खोलकर इसे धुल भी सकते हैं। और जो नीचे का हिस्सा है उसे आप मोड़ दीजिए और ऊपर गर्दन के हिस्से को भी आप मोड़कर अंदर कर दीजिए। ये हमारा पिलो कवर बनकर तैयार हो गया है। अब आपको इस पिलो कवर पर बहुत ही अच्छी नींद आने वाली है, क्योंकि जब हम सोने जाएंगे तो ये काफ़ी गर्माहट का एहसास करेगा और ये देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। अब आज के बाद आप अपने पुराने स्वेटर को फेंकने की बजाय आप इस तरह से प्रयोग करके देखिएगा, आपको ये बहुत ही अच्छा लगेगा। देखिए, ये देखने में भी खूबसूरत लग रहा है और हमारा उलन पिलो कवर भी तैयार हो गया है। देखिए, इसके ऊपर के हिस्से को हमें इस तरह से मोड़ देना है और जब ये गंदा हो जाए तो आप निकाल कर इसे अच्छी तरह से धुल दीजिए और फिर इसे इसी तरह से लगा दीजिए। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। दोस्तों, आप मेरी वीडियो किस शहर किस देश से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा और आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है वो भी ज़रूर बताइएगा। Thank you.